Hello and welcome guys. तो आज की हमारी जो वीडियो रहने वाली है वो है विश्व या अंतर्राष्ट्रीय संगठन के गठन की, जिसको हम फॉर्मेशन ऑफ organisations भी कह सकते हैं। ऑर्गेनाइजेशन के गठन या फॉर्मेशन डेट्स भी कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो कि हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है गाइस, पूरी देखिए। चलिए बढ़ते हैं आगे।
Hey guys, welcome to the channel Tricks and Click Studies. Video देखने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। धन्यवाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
चलिए गाइस शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ, जो कि है डब्ल्यूटीओ का गठन कब किया गया था। अब ये जो वीडियो है ये हम पढ़ेंगे फॉर्मेशन ऑफ इंटरनेशनल organisations, ठीक है, विश्व और अंतर्राष्ट्रीय संगठन जितने भी हैं उनकी फॉर्मेशन के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे कि कब उन्होंने ऑफिशियली वर्क करना स्टार्ट कर दिया था। अब यही वीडियो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पे ही हमने लास्ट वीडियो भी बनाई थी, उसमें हमने देखा था कि उनके headquarters कहाँ पे हैं, जो कि ऑल्सो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो। अगर, अगर हम बात करें कि उनकी जो फॉर्मेशन डेट है, कब उन्होंने शुरुआत हुई थी, कब स्थापना हुई थी, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। इसीलिए हम अभी इस वीडियो में ये चीज़ डिस्कस करेंगे कि जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है मेन मेन वो कब कब स्टार्ट की गई थी, उन्होंने ऑफिशियली वर्क करना कब शुरू किया था। तो सारी की सारी जो ऑर्गेनाइजेशन है उनकी हमने फुल फॉर्म पहले भी पिछली वीडियो में भी हम पढ़ चुके हैं, तो आई होप कि आप साथ साथ में रिपीट करते रहेंगे। वैसे भी मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में भी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो first of all W T O means World Trade Organization. तो इसकी जो फॉर्मेशन है, इसका जो गठन है वो किया गया था जनवरी 1995 में। मीन्स जो ऑप्शन बी है वो राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। इसी के साथ we are going on to next question, World Bank का गठन कब किया गया था। अब वर्ल्ड बैंक एक ऐसी एजेंसी है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, क्योंकि ये दुनिया में एक बैंकिंग के सेक्टर में बहुत बड़ा इसका नाम है और बहुत बड़ी भूमिका अदा करती है World Bank. So that's why World Bank का गठन कब किया गया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। तो इसका जो गठन है वो किया गया था जुलाई 1944 में। It means A option will be the right answer of this question. Moving on to next question की आईएमएफ का गठन कब किया गया था। अब आईएमएफ की फुल फॉर्म अगर आपको याद है तो थी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। अब आईएमएफ की जो फॉर्मेशन है वो हुई थी 27 दिसंबर 1945, यानी कि ऑप्शन डी जो है वो राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। इसी के साथ we are moving on to next question, WHO का गठन कब किया गया था। तो आप देख सकते हैं कि जितनी भी एजेंसी के बारे में हम बात कर रहे हैं सभी की सभी इंपॉर्टेंट एजेंसी हैं। तो ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होने वाली है, इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसीलिए वीडियो को देखें साथ में साथ साथ ही साथ लाइक भी करें वीडियो को। प्लस अगर चैनल को आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ज़रिए आपको बहुत सी चीज़ें देखने को मिलेंगी जो आपको ज़रूरी हैं, इंपॉर्टेंट है आपके, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली। तो इसी के साथ क्वेश्चन है डब्ल्यू एच ओ का गठन कब किया गया था। डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की जो स्थापना है, जो फॉर्मेशन है, वो हुई थी सेवन अप्रैल 1948 को। इट मीन्स ऑप्शन जो सी है वो सही उत्तर होगा इस क्वेश्चन का। इसी के साथ we are moving to next question, UNO का गठन कब किया गया? तो यूनाइटेड नेशंस अपने आप में एक बहुत बड़ी संगठन है, बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है और इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है इंटरनेशनल जितने भी इंटरनेशनल अफेयर्स होते हैं, तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945 को, यानी कि इसकी जो फॉर्मेशन है वो हुई थी ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945, यानी कि ऑप्शन जो बी है वो सही उत्तर होगा इस क्वेश्चन का। इसी के साथ we are moving on to next question. Question number six is ADB का गठन कब किया गया था? अब एडीबी की फुल फॉर्म है एशियन डेवलपमेंट बैंक, ये भी आपने याद रखनी है। और इसकी जो गठन है वो हुआ था 19 दिसंबर 1966 को। तो ऑप्शन जो ए है वो सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। इसी के साथ चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, जो कि है यूनिसेफ का गठन कब किया गया था। अब यूनिसेफ की जो फुल फॉर्म है वो है United Nations International Children's Emergency Fund. Again I am telling you, United Nations International Children's Emergency Fund. तो ये जो फुल फॉर्म है ये भी आपने साथ के साथ याद कर लेनी है क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आ सकती हैं। तो इसी के साथ जो इसकी गठन हुआ था वो हुआ था 11 दिसंबर 1946 को, यानी कि ऑप्शन जो सी होगा वो सही हो जाएगा इस आंसर का, इस क्वेश्चन का। इसी के साथ option D will be the right answer. Moving on to next question, UNESCO का गठन कब किया गया था? नाउ UNESCO की जो फुल फॉर्म है, again if we talk about the full form of UNESCO, United Nation Educational comma Scientific and Cultural Organisation. तो फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है इन सभी ऑर्गेनाइजेशन की, वो भी आपने साथ साथ में याद करते रहना है, डेफिनेटली ये भी काम में आ सकती हैं। इसीलिए तो इसका जो गठन हुआ था वो हुआ था जी 4 नवंबर 1946 को, यानी कि ऑप्शन जो ए है वो सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। इसी के साथ हम चलते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन पे, जो कि है आईसीआरसी का गठन कब किया गया था। अगर अगर बात करें आईसीआरसी की तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो है international committee international committee of the Red Cross. तो इसी के साथ इसकी फुल फॉर्म भी याद रखनी है, international committee of the Red Cross. तो इसकी जो स्थापना है वो बहुत ही काफ़ी पुरानी, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है काफ़ी पुरानी है, काफ़ी समय से काम कर रही है। तो इसकी जो स्थापना हुई थी या फॉर्मेशन हुई थी, गठन हुआ था, वो हुआ था 17 फरवरी 1863, 17 फेब 1863। इट मीन्स ऑप्शन बी जो है वो सही उत्तर होगा इस क्वेश्चन का। इसी के साथ we are moving on to tenth question, Asian का गठन कब किया गया था? अब एशियन की फुल फॉर्म भी हमें याद रखनी पड़ेगी। एशियन की फुल फॉर्म है association of Association of South East Asian Nations. तो ये आपने याद रखनी है। इसकी जो फॉर्मेशन है, जो गठन है, वो हुआ था 8 अगस्त 1967, यानी कि जो ऑप्शन सी हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है यही इसका सही उत्तर रहने वाला है। इसी के साथ guys we are moving on to next question. Question number 11 is BRICS का गठन कब किया गया था? अगर अगेन अगर हम बात करें ब्रिक्स की फुल फॉर्म की तो ये 5 कंट्रीज़ का समूह है। बी से ब्राज़ील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना, एस से साउथ अफ्रीका। अब जो इसकी फॉर्मेशन है वो हुई थी 2009 में। अगर हम इसकी फॉर्मेशन गठन की बात करें तो it will be in, it was in 2009। तो इट मीन्स ऑप्शन बी जो है वो सही उत्तर होगा। Moving on to last question of this video, SAARC का गठन कब किया गया था? अब सार्क की जो फुल फॉर्म है वो है South Asian Association for Regional Cooperation. तो again I am repeating it, South Asian Association for Regional Cooperation. तो ये है जी सार्क की जो फुल फॉर्म है और इसकी जो फॉर्मेशन हुई थी, गठन किया गया था, वो किया गया था 8 दिसंबर 1985, यानी कि जो ऑप्शन बी है वो सही उत्तर रहने वाला है इस क्वेश्चन का। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन की फॉर्मेशन डेट्स या गठन दिवस। तो ये आपने सभी के सभी याद करने हैं, वीडियो को देखना है। और टिल नेक्स्ट वीडियो, अब जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है उसमें हम बात करेंगे जितने भी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं, उन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं, उनके चेयरमैन या उनके हेड या उनके जनरल सेक्रेटरी के बारे में, क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट टॉपिक है कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो नेक्स्ट वीडियो आने तक study hard, be safe, be healthy. Thank you very much guys.